नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। NCERT ने हाल ही में अपनी किताबों में बदलाव की घोषणा की। इन बदलावों के तहत इतिहास, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र के साथ साथ लैंग्वेजेस की किताबों में भी कई बदलाव सुझाए गए हैं। जो आलोचक हैं उनका मानना है कि ये बदलाव बच्चों को वैज्ञानिक शिक्षा से रोकते हैं। कुछ ऐसे ही बदलाव हमें हिंदी की किताबों में भी देखने को मिलते हैं, जिसमें महावीर प्रसाद द्विवेदी का लेख, स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन और गणेश शंकर विद्यार्थी का लेख धर्म की आड़ में भी शामिल है। आखिर इन बदलावों के मायने क्या है, इन सारी चीज़ों को समझने के लिए आज हैं हमारे साथ संजीव कुमार। प्रोफेसर संजीव दिल्ली के विश्व Delhi University के विश्व ये देशबंधु कॉलेज में हिंदी पढ़ाते हैं और ये जो पूरी किताबें थी उनको डिज़ाइन करने में भी शामिल थे। तो संजीव सर, अगर हम अपने बातचीत की शुरुआत करें आपसे, तो ये जो बदलाव हैं, इनमें पहला बदलाव जो है और जो हमें सबसे मैं ये कहूँ अजीब बदलाव लग रहा है, वो महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो लेख है, स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, जिसमें वो एक एक करके जो है उन आर्ग्यूमेंट्स को खारिज कर रहे हैं जिनके तहत लड़कियों को शिक्षा नहीं देनी चाहिए। जब इस लेख को आप पढ़ते हैं और जब आप इस बदलाव को देखते हैं, आपके जहन में क्या आता है, क्या समझ में आता है?
देखिए, होने को तो बहुत सारी चीज़ें बदली गई हैं, लेकिन ये जिस एक लेख का आपने ज़िक्र किया, ये बदलाव इस दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है कि मौजूदा सरकार लगातार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे नारे दे रही है और उसका दावा है कि लड़कियों की पढ़ाई के मामले में उसने आगे काम बढ़कर काम किया है। तो ऐसे समय में एक ऐसे लेख को हटाने का क्या मतलब है?
हम्म।
मतलब ये ठीक है, एक आर्गुमेंट जो पूरे रैशनलाइजेशन के पीछे है, बोझ कम करने वाला, बोझ कम करने के लिए आपको यही लेख मिला था, बोझ कम करने के लिए बहुत सारे दूसरे लेख हो सकते थे।
हम्म।
ये पूरा लेख जो है, मुझे पढ़ते हुए ये भी लगा कि एक दृष्टि से ये भाजपा की अपनी राजनीति के लिए भी फायदेमंद हो सकता था, कई दृष्टियों से नहीं भी हो सकता था, वही कारण हावी हुए, लेकिन क्यों हो सकता था ये मैं पहले बतलाना चाहता हूँ। महावीर प्रसाद द्विवेदी इस लेख में उन लोगों के कुतर्कों का खंडन कर रहे हैं जो ये कहते हैं कि भारत में स्त्रियों को पढ़ाने की आज़ादी नहीं दी गई थी और न देना उचित था, क्योंकि ये पढ़कर बिगड़ जाती हैं, अनर्थ करती हैं, वाचाल हो जाती हैं और घर का सुख नष्ट होता है।
हम्म।
इन्हीं कुतर्कों का वो खंडन कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि नहीं, हमारे यहाँ आज़ादी थी, हमारे यहाँ इतनी सारी विदुषियाँ हुई हैं और ये इस बात का प्रमाण है कि स्त्री शिक्षा मिलती रही है हमारे यहाँ और इसलिए ये कुतर्क खंडित होता है। तो आप देखिए कि एक स्तर पर महावीर प्रसाद द्विवेदी के इस लेख के आधार पर यह धारणा बनाई जा सकती थी विद्यार्थियों के बीच में कि भारत में जो यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते जैसा दावा किया गया, वो सिर्फ दावा नहीं था, वो सच में होता था।
हम्म।
लेकिन जिस दृष्टि से ये भाजपा के लिए गड़बड़ हो सकता था वो क्या है?
इस लेख में इन कुतर्कों का खंडन करते करते एक जगह पर महावीर प्रसाद द्विवेदी ये कहते हैं कि विमान की बात आप पुराणों में सुनते हो, लेकिन विमान बनाने की कोई पद्धति नहीं दिखलाई पड़ती, है ना?
हम्म हम्म
और जहाज़ के बारे में आप सुनते हो, लेकिन जहाज़ को बनाने का कोई तंत्र उसमें नज़र नहीं आता, कोई तकनीक नज़र नहीं आती। इसके बावजूद आप उन चीज़ों पर भरोसा कर लेते हो।
हम्म
लेकिन स्त्रियाँ पढ़ी लिखी दिखलाई पड़ रही है पुराणों में, तब भी उन पर भरोसा नहीं करते।
हम्म
तो देखिए कि कैसे बिल्कुल दो तरफ़ वार करने वाला ये वाक्य है। खासतौर से आज के संदर्भ में महावीर प्रसाद द्विवेदी इन लोगों को देखकर नहीं लिख रहे थे।
हम्म
बावजूद इसके उनकी बात को पढ़ते हुए आज के विद्यार्थी के सामने ये जो मीडिया में हर दूसरे दिन ये शगुफा उठाते हैं कि हमारे यहाँ विमान थे, हमारे यहाँ ये चीज़ थी, हमारे यहाँ वो चीज़ थी, और सरस्वती शिशु मंदिर में बाकायदा पढ़ाई जाती है वो चीज़ें, उनको बतलाया जाता है कि हम कितना आगे थे। तो इन सारी चीज़ों के प्रति कितना अविश्वास पैदा होगा विद्यार्थी के अंदर। तो मुझे लगता है कि ऐसी चीज़ों को खासतौर से उन्होंने हटाने के लिए चुना है, जो चीज़ें उनके अभी के स्टैंड के मामले में उनको असहज करती हैं।
को जस्टिफाई नहीं करते। हम्म
हाँ, उनको असहज करती हैं, जो अन जो डिस्कम्फर्ट पहुंचाती हैं और उनको लगता है कि वो इससे तो हम कहीं ना कहीं एक्सपोज हो रहे हैं, इस एक वाक्य से हम एक्सपोज हो रहे हैं।
हम्म
इसके अलावा महावीर प्रसाद द्विवेदी के निबंध में एक चीज़ और है कि जो स्त्रियाँ पढ़ी लिखी थीं और उन्होंने जिस तरह से तर्क दिए, उसकी चर्चा करते हुए उन्होंने सीता का एक जगह हवाला दिया है कि सीता कहती हैं लक्ष्मण से कि हे लक्ष्मण, वो राम, वो राजा जिसने हम लोगों को बाहर निकाल दिया, उसके सामने मैंने अग्नि परीक्षा दी, उसके बावजूद उस अग्नि परीक्षा पर विश्वास नहीं किया और लोगों की कानाफूसी पर भरोसा किया।
हम्म हम्म
तो राम के बारे में इस तरह की बात कहती हुई सीता आपको उस लेख में दिखलाई पड़ती है और कुछ नहीं, उन्होंने बस कालिदास को उद्धृत किया है।
हम्म
हाँ, कालिदास के पुस्तक से वो सीता का वक्तव्य उद्धृत किया गया है। तो मुझे लगता है कि ये सारी चीजें हैं जो भाजपा को बहुत असहज करती हैं।
और इंटरेस्टिंग बात ये भी है कि वो ये कहते हैं कि पढ़ाई से, अगर पढ़ाई से अनर्थ होता है लड़कियों का लड़कियों का तो लड़कों का भी तो होता है।
हम्म,
ये जो डाका डालना है, ये जो बमबारी करना है, ये सब भी।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ये बहुत ही दिलचस्प हिस्सा है उसका।
हम्म तो मतलब इसमें बस मैं एक चीज़ आपसे जानना चाहता हूँ कि ये जो और इसको बहुत संक्षिप्त में आपसे चाहूँगा, इस तरीके की एनालॉजी जो है, मैं ये कहूँ कि अगर हम कंटेम्प्रेरी जो पूरा दुनिया देखें कि जहाँ पे बच्चों को पढ़ाने पर रोक है, वो सिर्फ़ एक ही जगह है जहाँ पे त, अ, मतलब जिसे हम तालिबान कहें, वहाँ पे है कि बच्चियों को नहीं पढ़ाने देना या उनको घर से बाहर नहीं निकालने देना।
हम्म
भारत जैसे लोकतंत्र में इस तरीके की चीज़ आपने कभी कल्पना भी
नहीं, हमारे यहाँ तो कभी सुना नहीं गया और स्त्री शिक्षा पर बल तो आज़ादी के पहले भी, जो कि महावीर प्रसाद द्विवेदी का लेख है, आज़ादी के पहले का है, ये उस दौर का लेख है, ट्वेंटीज़ का लेख, हाँ उन्नीस सौ चौदह का।
हम्म उन्नीस सौ चौदह का।
तो ये तो पहले से ही बल रहा है और उसके बाद भी कभी ये कोशिश नहीं रही कि उनको अंदर करें। हाँ, परंपरा के दबाव हैं और जो कानून व्यवस्था है, आने वाली सरकारें हैं, एक के बाद एक जो सरकारें आई हैं, उन सबने परंपरा के इस दबाव को उससे लड़ने की कोशिश की है और लोगों को ये समझाने की कोशिश की है कि स्त्री शिक्षा पर बल बढ़ना चाहिए। पर ज़ाहिर सी बात है कि अभी जो निज़ाम है वो इस मामले में बहुत ही पिछड़ा हुआ है। उसकी स्त्रियों के बारे में, दलितों के बारे में, इन तमाम चीज़ों के बारे में एक राय है जो राय मनुस्मृति जैसे शास्त्रीय ग्रंथों से चली आ रही है। और
तो अब अब आते हैं दूसरे सवाल पे। हम्म। वो जो सवाल है वो गणेश शंकर विद्यार्थी का जो लेख है धर्म की आड़ पे आड़ में उसको लेकर है। दर्शकों को हम ये बता दें कि गणेश शंकर विद्यार्थी अपने ज़माने के मान जाने माने पत्रकार थे और उनकी जो मौत या हम कहें हत्या वो इसी कारण हुई कि वो कानपुर में दंगों को रोकने के लिए सड़कों पर उतरे थे। तो जब हम इस लेख को देखते हैं, है ना, तो उसमें जो है वो धर्म को लिटिल सेंस के बजाय वो जो है दूसरे सेंसेस में कह रहे हैं कि आप उसको लीजिए। धर्म को जो है बिल्कुल ही जिस तरीके से पोंगापंथी के हम विचार में कहें उस तरीके से लेने की बात वो नहीं कहते हैं। इस लेख से किसी को क्या आपत्ति हो सकती थी?
नहीं, मैं तो इस लेख के कुछ हिस्से पढ़ के आपको सुनाता हूँ, आपत्ति की वजह बिल्कुल साफ हो जाएगी।
हम्म हम्म।
लेख की शुरुआत होती है, इस समय देश में धर्म की धूम है, उत्पात किए जाते हैं जो धर्म और ईमान के नाम पर, और जिद की जाती है तो धर्म और ईमान के नाम पर। रसुआ, रमुआ और बुद्धू मियाँ धर्म और ईमान को जाने या न जाने, परंतु उनके नाम पर उबल पड़ते हैं और जान देने और जान लेने के लिए तैयार हो जाते हैं।
हम्म।
पहला ही पैराग्राफ है। मैं तीसरे पैराग्राफ से एक बात और, साधारण से साधारण आदमी तक के दिल में यह बात अच्छी तरह बैठी हुई है कि धर्म और ईमान की रक्षा के लिए प्राण तक दे देना वाजिब है। बेचारा साधारण आदमी धर्म के तत्वों को क्या जाने, लकीर पीटते रहना ही वो अपना धर्म समझता है। उसकी इस अवस्था से चालाक लोग इस समय बहुत बेजा फायदा उठा रहे हैं। आप इन तमाम वाक्यों को गणेश शंकर विद्यार्थी के समय से उठाकर अपने समय में रख दें, आपको एक जगह एडिटिंग नहीं करनी पड़ेगी। ज्यों कि त्यों ये बातें आज भी लागू होती हैं। तो गणेश शंकर विद्यार्थी धर्म के विरोधी नहीं है, वो कह रहे हैं कि धर्म का भी एक तत्व है, उसकी उसकी भी एक वास्तविकता है और उस तत्व से परिचित होना चाहिए। लेकिन आज तो धर्म के नाम पर लोगों को बरगलाने वाले, उनका अपने शब्दों में हम कहें तो ध्रुवीकरण करने वाले लोग हैं जो उसका बेजा फायदा उठाते हैं। ये बेजा फायदा शब्द इसी लेख से ले रहा हूं।
हम्म
तो मैं यही कहना चाहता हूं कि तमाम अध्यायों, सिर्फ यही दो नहीं जिनकी अभी तक हमने बात की, तमाम दूसरे अध्यायों में भी आपको ये एक पैटर्न दिखलाई पड़ता है कि अभी की सरकार को जिन चीजों से असहज होना पड़ रहा हो, जिनको पढ़ते हुए आज के विद्यार्थी का ध्यान सहज ही इस समय के निज़ाम पर जाएगा कि अरे किताब तो ऐसा कह रही है लेकिन ये लोग तो ऐसा कर रहे हैं। ऐसे तमाम हिस्सों को हटाया गया है।
हम्म, हम्म,
तो नतीजा ये हुआ है रवि कि मुझे एक बारगी पढ़ते हुए तो ये लगा कि <clears throat> मैं मतलब बहुत सीधे सीधे कहूँ तो आरएसएस वालों को अपनी उस टीम को थोड़ा सा फटकारना चाहिए था कि तुमने पूरा पूरा काम नहीं किया है, तुमने <laughs> थोड़े आलस से काम लिया है।
हम्म, हम्म,
क्योंकि आप देखेंगे कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो बची रह गई हैं, जो बहुत रेडिकल टेक्स्ट हैं।
हम्म,
लेकिन मैंने ये अनुभव किया कि नहीं, ये जो पैटर्न है ये बिल्कुल दूसरा है। ये पैटर्न यह है कि कोई पाठ अगर सामान्य रूप से क्रांतिकारी बातें कह रहा है तो उस पाठ को रहने दो, उसको छेड़ो मत। लेकिन कोई पाठ अगर ऐसा है जिसको पढ़ते हुए विद्यार्थी का ध्यान अभी के निज़ाम की तरफ जाता है और ऐसा लगता है कि अभी का निज़ाम हमारे इस पाठ के मैसेज से बिल्कुल उल्टा काम कर रहा है, तो उसको हटाओ।
हम्म,
और ऐसे मैं बहुत सारे उदाहरण दे सकता हूं, आप आगे बात जारी रखें।
हम्म। तो अब इसमें एक जो चीज़ है ना कि हम जब इन टेक्स्ट को पढ़ते हैं या फिर उस लिस्ट को पूरी देखते हैं जो डिलीशंस की लिस्ट है, तो इसमें हम ये भी पाते हैं कि वो तमाम लोग, मतलब मैं अगर सीधे स्पष्ट शब्दों में कहूँ, जिनका हिंदी साहित्य में जो है बहुत बड़ा रोल रहा है, जैसे मान लीजिए अली सरदार जाफरी हैं या फिर कुर्रतुल हैदर हैं या बाकी जो लोग हैं जो मुस्लिम हैं, या वो हम ये कहें कि वो हिंदी और उर्दू के मेल की बात करते हैं, उन सबको भी जो है हटाया गया है।
हम्म।
अ, इसके इसके बारे में आ, इस, इसको कैसे आप देखेंगे?
हाँ, ये तो नहीं, ये तो साफ साफ दिखलाई पड़ता है। मैं आपको चार ऐसे अध्यायों के बारे में बतलाऊं। इस्मत चुगताई की एक छोटी सी बहुत दिलचस्प कहानी है बच्चों के लिए खास तौर से, वो हटाई गई। रजिया सज्जाद ज़हीर की कहानी नमक, वो हटाई गई। आ, सैयद हैदर रज़ा के आत्मकथा का अंश आत्मा का ताप, वो हटाया गया। और नज़ीर अकबर आबादी की एक कविता हटाई गई। आदमी नामा इतनी प्रसिद्ध कविता है, कई लोगों के बिल्कुल जुबान पर है वो, लेकिन वो हटाई गई।
हम्म, हम्म,
तो आप एक तरह से देखते हैं कि मुस्लिम लेखकों को जैसे हिंदी के पाठ्य पुस्तकों में नहीं रहना चाहिए। हाँ, कोई ये कह सकता है कि साहब जाबिर हुसैन नहीं, नहीं हटाए गए हैं।
हम्म,
जाबिर हुसैन का एक अध्याय है जो सालिम अली के बारे में है, जो बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहे जाते थे, वो सुरक्षित है। तो गोया ये सावधानी भी बरती गई है कि कोई ऐसा न कह दे, है ना, किसी को ये पैटर्न नज़र नहीं आए। लेकिन आप साफ साफ देख रहे हैं कि पांच मुस्लिम लेखक इन छः सात कक्षाओं के पाठ्यपुस्तकों में थे, उनमें से चार को हटाया जा चुका है। और आप ये भी गौर करेंगे कि इन सभी पाठों में जो हिंदी जुबान आती है वो बिल्कुल हिंदुस्तानी जुबान है, यानी उसमें संस्कृत के कठिन शब्द भी नहीं मिलते हैं, अरबी फारसी के कठिन शब्द भी नहीं मिलते हैं और दोनों तरफ़ के शब्दों का लगभग बराबर अनुपात है। तो ये हिंदी भी मेरा ख्याल है कि आरएसएस के लिए बहुत दिक्कत तलब है। उनको इस तरह की हिंदी नहीं चाहिए।
हम्म
उनको ऐसी हिंदी नहीं चाहिए जिसमें आ, मुश्किल जैसे शब्द आते हों। उनको ऐसी हिंदी चाहिए जिसमें कठिन शब्द आते हों, संस्कृतनिष्ठ शब्द हों।
संस्कृत में शब्द आते हैं। हम्म
तो इस वजह से भी उसको हटाया गया। और इसीलिए आप ये भी देखेंगे कि वो सारे पाठ जिसमें हिंदू मुस्लिम साझा संस्कृति और हिंदी उर्दू मेल की बातें की गई हों, वो इन पाठ्यपुस्तकों से गायब हैं। जैसे नमक कहानी का मैंने उदाहरण दिया, आप नमक कहानी पढ़ेंगे, अद्भुत कहानी है।
हम्म
किसी को लग सकता है कि थोड़े ज़्यादा ही संयोगों पर आधारित कहानी है, लेकिन एक के बाद एक उसमें ऐसे पात्र आते हैं जो पाकिस्तान में रह रहा बंदा कहता है कि मेरा वतन दिल्ली है, दिल्ली लखनऊ में रह रही स्त्री कहती है, हिंदू स्त्री, कि मेरा वतन लाहौर है।
हम्म
हिंदुस्तान में नौकरी करता हुआ सुनील दासगुप्ता कहता है कि मेरा वतन ढाका है। तो ये सब लोग अपना वतन किसी और चीज़ को मानते हैं और एक तरह से उनकी इस बातचीत उस पूरे विभाजन को नकार देती है जो उन्नीस में हुआ। जनता के बीच वो विभाजन नहीं हुआ था, वो राजनीतिज्ञों का खेल था।
हम्म
इस बात को वो कहानी बहुत अच्छी तरह बतलाती है और बड़े मार्मिक बिंदु से बतलाती है।
अपना बंटवारे की बात की ना तो बस जानकारी के लिए बता दूँ कि पॉलिटिकल साइंस की जो किताब है उससे एक चैप्टर है अंडरस्टैंडिंग पार्टीशन, वो भी हटाया गया है।
हम्म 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 हम्म
तो अ, <clears throat> मतलब हम आते हैं अपने आखिरी सवाल पे।
हम्म।
आपसे पहले हमने कई लोगों से बातचीत की है ना, और हमें समझ में आया कि इतिहास की अपनी राजनीति है, इरफान हबीब साहब के अपने तर्क हैं। फिर हम ये कहें कि जो पॉलिटिकल साइंस के जो टेक्स्ट हैं उसकी अपनी राजनीति है, विज्ञान की अपनी राजनीति है। जब हम साहित्य पे आते हैं, इन चेंजेस को देखते हैं, तो इस राजनीति को अगर कोई हिंदी का छात्र या फिर मैं कहूँ कोई माँ बाप जो आपसे पूछे, जिनके बच्चे ये कहानियाँ पढ़ते अभी नहीं हैं, कि ये राजनीति क्या है, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, राजनीति जिस अर्थ में आप शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं ना, वो इतिहास, राजनीति शास्त्र, विज्ञान, इन सब के संदर्भ में मुझे लगता है अगर उस तरह देखूँ तो मैं ये कहूँगा कि हिंदी में उर्दू विरोधी राजनीति, मुस्लिम विरोधी राजनीति, ये बहुत ही प्रबल रहे हैं।
बावजूद इसके कि एक बहुत मज़बूत धर्मनिरपेक्ष परंपरा भी है हिंदी दानों के बीच में आ, लेकिन वहाँ भी आपको थोड़ी झलक मिल जाती है, उस सांप्रदायिक तत्व की झलक मिल जाती है। एक अध्याय जो हटाया गया उससे मैं उदाहरण दे रहा हूँ। शमशेर बहादुर सिंह का अध्याय है कि आखिरकार मैं हिंदी में क्यों आया, यह अध्याय भी हटाया गया है।
हम्म।
शीर्षक देख के तो लगता है कि इसको रखना चाहिए था हिंदी उर्दू की राजनीति के लिहाज से, लेकिन आप देखेंगे कि शमशेर बहादुर सिंह उसमें जो बार बार बता रहे हैं उससे यह साबित होता है कि पछाह के, यानी पश्चिमी उत्तर प्रदेश के एक सामान्य हिंदू परिवार के भीतर उर्दू कितनी सामान्य चीज़ थी।
हम्म
वो कोई थोपी हुई चीज़ नहीं थी। वो बचपन से उन्होंने स्वाभाविक रूप से उर्दू सीखी थी और इसलिए वो कहते हैं कि मैं या तो उर्दू में लिखता था या अंग्रेजी में लिखता था। तो हिंदी में क्यों आया? वो कहते हैं कि वो निराला और पंत की कविताओं के प्रति आकर्षण था। लेकिन साथ साथ एक वाक्य और कहते हैं, वो बहुत मानीखेज हिस्सा है वो। आ, मैं अगर वो पढ़ के सुना सकूँ, ये देखिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं उसे अपने शब्दों में कहूँ, मैं उसे शमशेर के शब्दों में ही कहना चाहता हूँ।
हम्म
वो कहते हैं कि हिंदी आज भी अपनी ओर खींचती है, बावजूद कम से कम मुझ जैसों को दुखी और विरक्त करने वाले अपने संकीर्ण सांप्रदायिक वातावरण के। तो हिंदी का वातावरण संकीर्ण और सांप्रदायिक है, ये शमशेर बहादुर सिंह स्वीकार कर रहे हैं और कहते हैं कि इसके बावजूद हिंदी मुझे खींचती है। तो हिंदी की राजनीति का एक ये पहलू है जिसको NCERT की 2005 की किताबों ने अपनी ओर से जिसके बारे में एक पक्ष सामने रखा और विद्यार्थियों से कहा कि नुक्ता लगाना चाहिए, जो उर्दू के आम फहम शब्द हैं उनका इस्तेमाल होना चाहिए, भाषा से इन चीज़ों का निष्कासन नहीं किया जाना चाहिए। ये 2005 की किताबों ने, आप देखेंगे उसमें कई जगह अभ्यास में नुक्ते लगाने का वो भी दिया गया है कि इन शब्दों में कहाँ कहाँ नुक्ता लगेगा।
हम्म
तो एक तरह से ये स्टेटमेंट था NCERT की 2005 की किताबों का, और मुझे लगता है कि अभी जो बदलाव हो रहे हैं वो इससे ठीक उलट स्टेटमेंट है। वो सारी चीज़ें उसमें से निकाली जा रही हैं जो उर्दू हिंदी की साझा संस्कृति के पक्ष में जा सकती हैं या हिंदू मुस्लिम साझा संस्कृति के पक्ष में जा सकती हैं। एक चीज़ तो मैंने आपको बताई ही नहीं, वो आपने भी गौर किया होगा शायद। एस के पोट्टेकाट का एक बहुत सुंदर संस्मरण है, बहुत छोटा सा, हामिद खां, मतलब इतना छोटा है कि उसको हटाने से कोई बोझ नहीं घटेगा।
हम्म
<laughs> इसलिए मैं बता रहा हूं कि उसका आकार क्या है। और उसमें शुरुआत होती है इस बात से कि तक्षशिला, ब्रैकेट में लिखा हुआ है पाकिस्तान में आगजनी, ये खबर पढ़ते ही मुझे ध्यान आया कि कहीं हामिद मियाँ की झोपड़ी न जली हो।
हम्म।
तो हामिद मियाँ क्या हैं, तक्षशिला में लेखक से मिले थे और वहाँ लेखक ने बताया कि मैं हिंदू हूँ तो कहा कि मेरे यहाँ आप रोटी और सालन खाएँगे? आप तो हिंदू हैं तो कहा कि नहीं हम तो सब जगह खाते हैं, हमें तो अच्छी चीज़ खानी होती है तो हम मुसलमानी होटल में जाते हैं। तो बहुत खुश हो जाता है हामिद मियाँ और उनको खिलाता है और पैसे नहीं लेता है। और बाद में कहता है कि हमारी आपकी तरह के लोग हों तो दुनिया में क्यों दिक्कतें हों।
हम्म।
इस लेख को हटा दिया गया है, बहुत छोटे से संस्मरण को हटाया गया है। तो मेरे दिमाग में तो दो बातें आई। पहली ये कि अव्वल तो हामिद मियाँ जैसे लोग जो इस तरह की एकता के पक्ष में हैं, वो हमारे मौजूदा निज़ाम को अखरते हैं, उनको तो उदाहरण के रूप में वो सामने रखना नहीं चाहेंगे। लेकिन एक दूसरा शरारती ख्याल भी आया, वो ये कि पहली ही पंक्ति में तक्षशिला ब्रैकेट में पाकिस्तान लिखा हुआ है। हमारे प्रधानमंत्री तो ऐसा नहीं मानते हैं, वो तो मानते हैं कि तक्षशिला बिहार में है।
हम्म।
<laughs> तो हमारे विद्यार्थी को जब पहले ही बाकी में ये बता दिया जाएगा कि तक्षशिला पाकिस्तान में है, तो उस अध्याय को कैसे रहने दिया जा सकता है पाठ्यपुस्तक में।
शुक्रिया। तो ये थे संजीव कुमार। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक के साथ।